कुंभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा जनवरी का मध्य भाग? ओम देवी प्रपन्नाति हरे प्रसीद प्रसीद मातर्जगतोखिलस्य प्रसीद विश्वेश्वरि पाहि विश्वम त्वमेश्वरी देवी चराचरस्य। नमस्कार, स्वागत है आप। मैं Acharya Vikramaditya आपके साथ हूँ और आज का विषय जो हम आपके समक्ष रखने वाले हैं, कुंभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा ये जो जनवरी का मध्यकाल है। देखिए, जनवरी एक विशेष तौर पर कई प्रकार के ग्रह योग का परिवर्तन का, महत्वपूर्ण परिवर्तन का योग इस बार लेकर बन रहा है आपके समक्ष। जनवरी के मध्यकाल में सूर्य परिवर्तन की तरफ जा रहे हैं, मंगल परिवर्तन की तरफ जा रहे हैं और साथ साथ यदि देखा जाए तो बहुत सारे ग्रहों में परिवर्तन का योग बन रहा है और ये परिवर्तन आपके जीवन में विशेष तौर पर कई प्रकार के परिवर्तन उत्पन्न करने के योग बनाएगा। साथ साथ शुक्र का परिवर्तन भी होगा और ये सारे का सारा जो परिवर्तन है वो बड़ा महत्वपूर्ण आपके लिए रहने वाला है। तो सिलसिलेवार तरीके से आपको समझना चाहिए कि ग्रहों का योगायोग क्या है। यदि इस बार यदि संक्रांति की बात की जाए, क्योंकि जनवरी के मध्य में संक्रांति का योग भी पड़ रहा है और सूर्य जो है वो मकर राशि में प्रवेश कर रहे हैं। देखिए, इस बार बड़ा विचित्र प्रकार का योग बना। वैसे तो रविवार को सूर्य की यदि संक्रांति हो तो कहा कहा जाता है हृदय नाम का योग बन जाता है, लेकिन इस बार जो दो दो संक्रांतियां हैं, यानी दो मुख्य संक्रांति, मकर संक्रांति और कर्क संक्रांति, दोनों की दोनों रविवार को पड़ रही है। ये युति जो है बन रही है ये किसी प्रकार भी ठीक नहीं है और ये दिखाती है कि आने वाले समय में राजनेताओं के लिए समय कई प्रकार से विकट हो सकता है। जो राज्य को विशेष तौर पर संबंध रखते हैं, बड़े नेता संबंध रखते हैं, उनके लिए कई प्रकार से ये विशेष तौर पर कष्ट देने के योग बना सकता है। जब दो संक्रांति विशेष तौर पर मकर और सूर्य कर्क राशि दोनों दोनों कर्क दोनों कर्क संक्रांति जो है वो रविवार के दिन पड़े तो आने वाले समय में विशेष तौर पर भूकंप, प्राकृतिक आपदाएं, कई प्रकार की दुर्घटनाएं और कई कई प्रकार के विचित्र परिवर्तन होने के योग ग्रह योग के अनुसार से दिखाते हैं। यान इत्यादि, खान इत्यादि की दुर्घटनाएं भी ये योग साफ तौर पर दिखाता है। तो ऐसे में विशेष तौर पर ग्रहों का परिवर्तन जो हो रहा है उसमें बहुत सावधानी के साथ हम सबको अपने जीवन में क्या कुछ चल रहा है वो सब चीज़ें समझनी चाहिए। गणतंत्र दिवस के आसपास भी जिस प्रकार का योग बन रहा है, सूर्य के आसपास बहुत सारे ग्रह एकत्र हो गए हैं। ये कुदुर्घटना का सूचक ग्रह योग माना जाता है, अच्छा नहीं माना जाता। सूर्य के आसपास बहुत सारे ग्रह एकत्र होना और शनि महाराज वैसे ही साथ में आसपास चल रहे हैं और मकर राशि से अगली राशि में विशेष तौर पर ग्रहों का सूर्य की अगली राशि में शनि महाराज और सूर्य से पिछली राशियों में यदि हम देखें तो शनि का, मंगल का, सबका योगायोग चल रहा है। वो कई प्रकार से विचित्र प्रकार का योग बनाएगा और ये अशांति का वातावरण पूरे विश्व में बनाने का कुछ ना कुछ रास्ता दिखाई देता है। सिलसिलेवार तरीके से समझने का प्रयास करें कि 11 जनवरी को ग्रहों का योगायोग कैसा रहेगा। ग्रह पौष मास की अमावस्या का योग बन रहा है 11 जनवरी को और धनु राशि में चंद्रमा का योग चल रहा है। ये विशेष तौर पर अच्छा योग दिखाई देता है। यदि कुंभ राशि के हिसाब से बात करें तो उनको आगे उन्नति के योग प्रशस्त होते दिखाई देंगे, लाभ के रास्ते बन सकते हैं उन्नति के रास्ते प्रशस्त होते दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में कुछ खास तौर पर अपने पितरों के निमित्त तर्पण इत्यादि अवश्य करने का प्रयास करें, क्योंकि अमावस्या है तो उस दिन गौ ग्रास निकालें, पितरों के निमित्त भोजन कराएं, गरीबों को भोजन इत्यादि करा दें। कहा जाता है कि पौष की मास में विशेष तौर पर पितरों के निमित्त ये कार्य अवश्य करने का प्रयास करना चाहिए। बारह जनवरी को ग्रहों योग देखें तो उस दिन प्रतिपदा तिथि है और साथ साथ पौष मास की कृष्ण शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा शुक्रवार का अवसर, ग्रहों का परिवर्तन का योग है और ये परिवर्तन साथ साथ सर्वार्थ सिद्ध योग का भी निर्माण कर रहा है। सर्वार्थ सिद्ध योग का भी सुंदर योग बनता दिखाई दे रहा है और दोपहर को करीब करीब सवा तीन बजे के बाद सर्वार्थ सिद्ध योग विद्यमान रहेगा। और ऐसे में ग्रहों का योगा योग तो साथ साथ दिखाई रहा है, लेकिन आपके लिए समय भारी दिखाई देता है। आपको विशेष तौर पर हर काम को बहुत सोच समझ के कार्य करने का प्रयास करना चाहिए। कुछ चीज़ों में चालें जो है उल्टी पड़ सकती हैं, ऐसे में ध्यान रखते हुए कार्य करें। थोड़े दुर्घटना नुकसान के योग बन सकते हैं और ऐसे में हर कार्य को बहुत सोच विचार कर करने की ज़रूरत है। ऐसे में शुक्रवार है तो सुंदर उपाय रहेगा, समस्त कष्टों को दूर करने के लिए गौ पूजन करें, गाय को भोजन इत्यादि कराएं, गाय को हरा चारा डालें और गाय को यदि भिगोकर आप चना इत्यादि की दाल डालेंगे तो आपके ग्रहों में परिवर्तन का योग अच्छे रूप से लाभ दे सकता है। वहीं बात कर लेते हैं तेरह जनवरी की। तेरह जनवरी को भी ग्रहों की गणना विशेष तौर पर आपके लिए थोड़ी भारी ही दिखाई देती है। शनिवार का अवसर है, द्वितीया तिथि है, चंद्र दर्शन होगा और साथ साथ इस दिन लोहड़ी का महापर्व भी है जो उत्तर भारत में बहुत हर्षोल्लास से मनाने के सुंदर परंपरा रहती है। तो ऐसे में ग्रहों का योगायोग जो दिखा रहा है आपके लिए विशेष तौर पर कई प्रकार के लाभ के योग दिखा रहा है, लेकिन ध्यान रखना है चंद्रमा का योग आपके लिए थोड़ा भारी है। बाकी सारे ग्रह आपके लिए अच्छे दिखाई देते हैं, बहुत सारी चीज़ों को अच्छे से आप मैनेज करके रास्ते निकाल सकते हैं, लेकिन चंद्रमा विशेष तौर पर आपकी राशि में बारहवें भाव में जो चला गया है और वो कहीं ना कहीं कष्ट देने के योग बना सकता है। ऐसे में शनि के निमित्त आप कुछ उपाय करें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि आपकी राशि में लग्नेश शनि महाराज हैं। तो आपके लिए सुंदर है कि आप ऐसे में हनुमान जी का स्तवन करें या उड़द की दाल का दान करें या पीपल के पेड़ के पास जाकर थोड़ा सा एक दिया प्रज्वलित कर दीजिए तेल का, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। चंद्र दर्शन होंगे, शाम को चंद्र दर्शन कर कर आप अपने माता पिता का आशीर्वाद भी लेंगे तो अच्छा योग बनेंगे। चौदह जनवरी को ग्रह योग है, रविवार का अवसर है और तृतीया तिथि है, साथ साथ उस दिन चतुर्थी भी क्षय हो रही है। तो नए कार्य आरंभ के लिए दिन अच्छा नहीं दिखाई था। वैसे जो रविवार है उस दिन संक्रांति का योग भी पड़ रहा है, लेकिन संक्रांति जो है वो पड़ रही है करीब करीब सुबह चार बजे के आसपास। संक्रांति का तो योग तो इस दिन बन गया, लेकिन पुण्य जो है वो अगले दिन माना जाएगा। कई लोग इस बात को कहेंगे कि संक्रांति का योग इसी दिन पड़ रहा है तो पुण्य भी इस दिन हो गया, लेकिन सूर्यास्त के बाद वो भी मध्यरात्रि के उपरांत जाकर संक्रांति का योग बन रहा है। तो संक्रांति हुई तो इसी दिन, लेकिन संक्रांति का पुण्य जो है अगले दिन सूर्य के दर्शन के हिसाब से ही बनता है। तो संक्रांति का पुण्य शास्त्रोक्त दृष्टिकोण से देखा जाए तो वो आ, सोमवार के दिन पंद्रह तारीख के दिन ही रहेगा, तो इसको शास्त्रों के हिसाब से मानना चाहिए।
ग्रहों की योगा योग देखें तो आपके लिए परिवर्तन का योग बनेगा, मनोत्साह में महत्वपूर्ण परिवर्तन आएगा, उत्साह में वर्धन के योग दिखाई देते हैं। ऐसे में सूर्य के निमित्त कुछ विशेष तौर पर अच्छा खिचड़ी का दान करें, गर्म कंबल का दान करें, शास्त्र के दृष्टिकोण से यह अच्छा रहेगा आपके लिए। पंद्रह जनवरी को ग्रहों के योग के अनुसार से आप समझ लीजिए संक्रांति का पुण्य भी है और ऐसे में विशेष तौर पर ग्रहों का योग भी आपके लिए अच्छा बन रहा है, उन्नति का योग बना रहा है, आगे बढ़ने के मार्ग प्रशस्त कर रहा है, नए विचार मन में आ सकते हैं। जैसे सूर्य अपनी राशि बदलकर नए जगह आए हैं तो पूरा पराप्रकृति के अनुसार भी बहुत महत्वपूर्ण परिवर्तन के योग देंगे और आपके लिए भी ये परिवर्तन काफ़ी अच्छे योग बनने वाले हैं। लेकिन महत्वाकांक्षा बढ़ने वाली है आपकी, इस बात का ध्यान रखिएगा। बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो इस पूरे महीने में आपको ध्यान ये रखना है कि विशेष तौर पर अपनी महत्वाकांक्षा को कुछ ना कुछ अंकुश ला के, बहुत बड़ी बड़ी बातें सोच सकते हैं, बहुत बड़ा करने का सोच सकते हैं, लेकिन उतने ही टांग फैलाने का प्रयास करें जितनी आपकी विशेष तौर पर सीमा हो। सीमा से बाहर जाके काम करना आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा, ये आपको विशेष तौर पर समझ लेना चाहिए। सूर्य के निमित्त खिचड़ी का दान करें, उड़द की दाल, चावल इत्यादि का दान करें, गर्म वस्त्रों का दान करें, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। सोलह जून जनवरी को यदि हम बात करें, षष्ठी तिथि मंगलवार का अवसर, ग्रहों का परिवर्तन का योग बनेगा और साथ साथ मंगल भी उस दिन उदय होने जा रहे हैं। मंगल पिछले चार महीनों से, करीब करीब पाँच महीनों से अस्त चल रहे थे सूर्य के साथ, और अब मंगल पूरी तरह से अपनी शक्ति को वहाँ दिखाने का समय आ गया है। कुंभ धनु राशि में विशेष तौर पर जिस प्रकार से मंगल का योगा योग चल रहा है और सूर्य से अलग होने के बाद ये मंगल का प्रभावी होना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, महत्वाकांक्षा में कई बार बहुत ज़्यादा जाकर हिम्मत जाग जाती है, मंगल भी जाग गए हैं, सूर्य भी आपकी महत्वाकांक्षा बढ़ा रहे हैं, तो ऐसे में ध्यान रखते हुए कार्य करना है कि अपनी कई बार क्या होता है कि बहुत दिन से हम अंडरमाइन कर रहे थे अपनी पावर्स को, और जब मंगल उदय होंगे तो बहुत ज़्यादा एग्रीवेट हो सकते हैं। तो ऐसे में ध्यान रखें, नित्य प्रति हनुमान चालीसा का पाठ करें, यह आपके लिए बहुत ज़रूरी है, अन्यथा कहीं ना कहीं दुस्साहस करने के योग बन सकते हैं, तो वो आपको बहुत सावधानी के साथ रहना है। सत्रह जनवरी को विशेष तौर पर ग्रहों का परिवर्तन भी हो रहा है और कई प्रकार से सुंदर योग भी बन रहे हैं। उस दिन गुरु गोविंद सिंह जी का प्रकाशोत्सव है, तो हमें उनका स्तवन करना चाहिए। उनके निमित्त भारतीय संस्कृति में जिस प्रकार सुंदर कार्य किया है उन्होंने, भारत की रक्षा के लिए, भारत के लिए संपूर्ण रूप से सहयोग प्रदान किया है, और उन गुरुदेव को उनके निमित्त जो भी उनके रीति रिवाज के अनुसार से परंपरा है उनको भी अपनी श्रद्धा के सुमन अर्पित करने का प्रयास करना चाहिए। ग्रहों का योगा योग यदि बात करें सत्रह तारीख को विशेष तौर पर आपके लिए बड़ा उन्नतिदायक बना हुआ है और उन्नति के योग अच्छे बनेंगे। और ऐसे में यदि अपनी माता जी का आशीर्वाद लेकर आप काम करने का प्रयास करेंगे तो बहुत सुंदर रहेगा। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, सत्रह और अट्ठारह को गंडमूल नक्षत्र विद्यमान है, तो ऐसे में गंडमूल नक्षत्रों के हिसाब से विशेष तौर पर कई चीज़ों को करते हुए बड़ी सावधानी के साथ रहने की ज़रूरत है। जो बच्चा जातक जन्म ले रहे हैं उनके निमित्त अवश्य मूल शांति करने का व्यवस्था बनानी चाहिए। कई बार क्या होता है, माता पिता मूल शांति नहीं कराते और उसके कारण से परिवार में और बच्चों के जीवन में कष्ट होने के योग बन जाते हैं।
तो इस बात को हमें शोध करके देखा कि जिनके जीवन में इस प्रकार की मूल शांति नहीं हुई थी, जब मूल शांति कराने का हमने प्रयास किया तो उसके बाद से महत्वपूर्ण परिवर्तन होने के योग बने। तो इस बात का ध्यान रखना चाहिए। सत्रह और अठारह तारीख को गंडमूल नक्षत्र विद्यमान है और ये दोनों सब दिनों में जो जातक जन्म लेंगे उनकी मूल शांति अवश्य उनके माता पिता को करानी चाहिए। अट्ठारह जनवरी को ग्रह गणना दिखा रही है कि विशेष तौर पे जो अष्टमी तिथि है, दुर्गा अष्टमी का सुंदर योग है, बृहस्पतिवार पड़ रहा है और ग्रहों का परिवर्तन का योग भी बड़ा सुंदर बन रहा है। चंद्रमा जो जो है बृहस्पति के साथ चले जाएंगे और ये बड़ा सुंदर योग बनाएंगे। एक बात ध्यान रखिएगा, सुबह नौ बज के पच्चीस मिनट तक भद्रा विद्यमान रहेगी, उसके बाद नए कार्य आरंभ कर सकते हैं। सर्वार्थ सिद्ध योग का भी सुंदर निर्माण हो जाएगा और साथ साथ शुक्र ग्रह परिवर्तन की तरफ जा रहे हैं। शुक्र का धनु राशि में प्रवेश होना व मंगल का चलना, इस बात का ध्यान रखना है आपको कि विशेष तौर पर शुक्र मंगल का योग कहीं ना कहीं मनोमस्तिष्क में थोड़ा सा बहुत सारा रंग राज रंग इत्यादि बहुत सारी चीज़ों में व्यभिचार ना उत्पन्न करते हैं। मन थोड़ा सा कंट्रोल में कम आने वाला है और बहुत सारी चीज़ें बढ़ने वाली हैं, उन सबका ध्यान रखते हुए आपको कार्य करने की ज़रूरत है। उन्नीस जनवरी को ग्रह गणना विशेष तौर पर दिखा रही है शुक्रवार का अवसर, नौमी तिथि और रवि योग बहुत सुंदर तरीके से विद्यमान है और ये आपको आगे बढ़ने के सुंदर योग बनाएगा। धन आग, धन आगमन के सुंदर मार्ग प्रशस्त हो सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा थोड़ा समय का सदुपयोग करने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि जिस प्रकार का योग बन रहा है कि बहुत सारे लोग आपके ऐसे पल्ले पड़ सकते हैं जिनको अपने स्वार्थ के निमित्त आपके साथ अपने आपके समय का दुरुपयोग करा सकते हैं आपसे। तो इस बात ध्यान रखें कि अपने कार्यों में थोड़ा सा इस वक्त धन लाभ के अच्छे अवसर हैं, तो अपने कार्यों में अपनी शक्ति को पूर्ण लगाने का प्रयास करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। वहीं बीस जनवरी को यदि हम बात करें, दशमी तिथि, शनिवार का अवसर और ग्रहों का योगायोग महत्वपूर्ण परिवर्तन की तरफ जाएगा और ये परिवर्तन आपके लिए विशेष तौर पर स्वास्थ्य पर ध्यान रखने की ज़रूरत है। वैसे तो चंद्रमा उच्च के हो जाएंगे, लेकिन जिस प्रकार का योग बनाएंगे ये थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है स्वास्थ्य के निमित्त, तो ध्यान रखते हुए कार्य करेंगे तो अच्छा रहेगा। ये ग्रहों का योगायोग जो आपके लिए खेल खेल रहे हैं वो सारी बातें आपको समझते हुए कार्य करने का प्रयास करना चाहिए और इनके हिसाब से यदि आप समझते हुए कार्य करेंगे तो आपके लिए सुंदर समय रहेगा। धन्यवाद, नमस्कार।